तो थोड़ा और बढ़ जाएगा 12 में तो strength कैसे define करते हैं? Mass of solute in gram divided by volume of solution in liter क्या आपको इसमें और molarity में कोई similarity दिख रहा है? molarity हाँ, बिलकुल उसमें होता है mol of solute upon volume of solution in liter तो अगर आपको ये दिया हो तो ये पहुँच सकते हो, ये दिया हो, तो ये निकल सकते हैं क्यों जी? अगर मैं आपको बोलूँ कि बटा मैंने two molar solution लिया है NaOH-Aquus क्या इसका strength बता सकते हो? तो बोलोगे क्यों नहीं बता सकते हैं? मतलब क्या होता है? two molar को breakdown करो, इसका मतलब two mole NaOH in one liter solution तो हमें volume मिल गया, mole मिल गया, क्या mole से mass नहीं आ जाएगा क्या आपको? कितना आएगा? two into 40 80 gram एक liter में तो strength कितना हो गया? 80 gram per liter तो कभी पूसा जाए कि भई अगर molarity मालूम हो, तो क्या करो? molarity into molar weight of solute isn't it? देखो ना? बोलो, समन मारे ना? क्यों हाँ, यह strength है, molarity into तो direct आप यह लगाओ, अगर आपको molarity मालूम हो, तो molarity into molar weight कर दो क्योंकि molarity का formula क्या है? mol इसमें molar mass से multiply, mass कैसे निकालते हो? यह mass कैसे निकालते हो? this you simply take mol into molar weight, यही करते हो ना, upon volume तो यही क्या है? molarity, यही मैंने उपर लिखा है into molecular weight of, तो यह भी तरीका होता है क्या इसमें numerical कराने के जरूरत है? कुछ कराने के जरूरत है? वही सारी चीज़े repeat होंगी, जितने मैंने mol के questions आपको कराये हैं, molarity में, वो सारा मैं strength के लिए repeat कर सकता हूँ बस formula बदल जिए मोल के जगा पे mass आगे बस इतना ही है एक करा दूँ चला, लिखो चला, कोई जरूरत नहीं है वैसे इसका, बट कर लो तुमें आत्म संतुस्टी के लिए जरूरी है लिखो लिखो An aqua solution is prepared An aqua solution is prepared by mixing 2 mol of magnesium chloride, MgCl2 in 500 ml of its aqueous solution 500 ml of its aqueous solution find the strength of the solution find the strength of the solution magnesium value how much atomic mass 24 and chlorine 35.5 gram per liter gram per liter 1 1 1 1 2 1 1 1 2 2 1 झाल कर लिया है सब लोगों ने आईए देखते हैं बताओ strength निकालने के लिए हमें solute का मास से क्या information दिया है जिसे solute का मास निकल दिया है कितना दिया है हमें two mole किसका दिया है बोलू ना कि एम जी सी एल टू तो इसका मोलर मास बताओ कितना होता है 24 प्लस 71 दुनों का मिला के 71 कितना आगया 95 ग्राम आगया वन मोल का ना तो तू मोल का कितना हो जाएगा मोल इंटू मोलर मास कितना आगया जी वन नाइनटी ग्राम पस हो गया वन नाइन जीरो ग्राम वॉल्यूम कितना दिया है 500 एमिल दिया है तो हां तो 500 एमिल को 1000 में बदल जीरो पॉइंट फाइव यह उपर टू से मल्टिप्लाई कर लो कितना हो गया 380 ग्राम पर लीटर विल भी दे राई चांस है और कुछ है जो पूछना है इसके अलमा ठीक है तो अटेम्ट कर लोगे हो जाएंगे क्वेश्चिंज आज व मैं पहले कुछ वर्क्षीट के क्वेश्चिन डिस्कस कर देता हूं जितना आपने अटेम्ट किया है देखते हैं निकल लिए इस्ट वर्क्षेट निकला हां विटा हो गया निकाल लिए इसबने चले पीडियाप से देखेंगे हम लोग किदे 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 कि वर लिए किदे किदे किदा किदा कि प्रह कि वर कि निकाले है जबने एक बड़ी देखो आपको कौन से डाउट है जड़ी देखो आपको झाले है झाल झाल कर लिया चेक विटा आई इचलिया करते हैं डिसकस question number one two बसाद उठान डिसक्स करूँगा three normality skip कर देना star लगा देना अभी वो कराने का फाइदा नहीं है वो रडॉक्स में दराऊंगा question number one two three four five six seven eight nine ten ten में है problem देखूं क्या है अज़ा बढ़े हैं अज़ा इसे यह आज आना चाहिए क्योंकि अगर आप sevens कर चुके हो तो 10 तो उसके जैसा है बस दो अलग अलग क्यामिकल्स मिला रहे हैं नाइंथ बताना है नाइंथ है बताना है कोई बात नहीं चाहिए चलो पहले नाइंथ ही बता जेरो फिर टेंथ पर आते वैसे जिनका seventh हो गया वह एक बड़ी दुबारा ट्राई करो टेंथ को उनसे हो जाना चाहिए कोई बात नहीं मैं देख लेता हूं हो सकता है की correction ही हो मैं एक बड़ी चेकर लेता हूं now coming to the question number 9 density कितना दिया है 1 gram per ml हाना अब पूछ रहा है कि अगर मान लो सिरफ आपके पास pure water हो तो उसका molarity कैसे निकालेंगे तो एक बाह बताओ जब pure water है तो इसका मतलब यह solution के respect में molarity नहीं पूछ रहा है क्योंकि अब तो कोई solution ही नहीं तो molarity will be the ratio of the number of mole upon the volume of the pure compound तो इक बाह बताओ इसका 1 gram present है in 1 ml तो volume कितना हो गया जी 1 by 1000 कोई problem और mole कितना हो गया जी 1 by कतम होगे क्या question 1000 by 18 will be 55.55 देख में density दिया है न बिटा 1 gram per ml तो इसका मतलब 1 gram of liquid water is present in 1 ml of तो जब pure compound का निकालते हैं तो सिरफ उसी का volume लेते हैं और उसी का mole लेते हैं क्योंकि solute तो कोई है नहीं solute के respect में इसकी molarity कितनी आती 0 क्योंकि कुछ मिलाया ही नहीं तो यह question तब आता है जब हमारे पास प्योर लिक्विड हो जैसे अभी मैंने आपको H2O ले लिया फिर कभी आपके सामने कोई और लिक्विड वगरा ले ले उसके बार अगला देखते हैं आपने 10th कितने लोग का doubt है 10th हाथ उठाओ करोगे ट्राई एक बर द्वारा ट्राई करना है करके देखो एक मिनिट देता हूँ तो इतने ज़्यादा टाइम नहीं लेगे मैं बोर्ड पे लिख देता हूँ दिया क्या है ताकि आप थोड़ा करके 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 चले बिटा क्या है चले आई तो वाट वॉल्यूम ऑफ 0.4 मोलर बेरियम हाइड्रॉकसाइड इसका वॉल्यूम पूछ रहा है कितना लिया जाए और इसको मिलाया जाए किसके साथ 0.5 मोलर सोडियम हाइड्रॉकसाइड और 500 ml लिया है इसका तो सच दाट दे कंसेंट्रेशन ओफ ओच माइनस कितना हो गया है मॉलारिटी ओफ ओच माइनस कितना हो गया सॉरी 50 ml है क्या हाँ sorry 50 है तो चलो 50 ml ले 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 थे 0.3 है ना पर ये तो हाँ जी 50 ml of 0.3 molar NaOH ये तो 0.4 ही था ना ठीक तो गेट अ सॉलुशन विचाज मॉलारिटी ओफ ओफ ओच माइनस कितना 0.5 मॉल पर लीटी हाँ ना तो देखो बेशिक प्रिंसपल वही है कि हमारा ध्यान किस पे होना चाहिए कि वही टोटल मॉल आ कहां से रहा है NaOH OH माइनस का टोटल मॉल दो जगा से आ रहा है एक तो यहां से और अब इस बार थोड़ा ध्यान देना है कि जो बेरियम हाइड्रॉकसाइड है उसका एक मॉल कितने मॉल OH माइनस देगा पाने के अंदर दो मॉल बार यहां रखना तो अगर मान लो यह M-L में ही मैं मान ले रहा हूँ M-L में ठीक हाइड कैलकूलोशन भी M-L में तो मैं मान ले रहा हूँ कि यह X-M-L है तो कितने लोग कह रहे हैं कि अगर M-L है तो हमारा जो मॉल तो इसमें मोल निकालना हो बेरियम हाइड्रॉकसाइड का दिये ओच वोल ट्वाइस तो क्या करूं मुलारिटी इंटो वॉल्यूम तो मुलारिटी कितना है पॉइंट फॉर इंटु एक्स यहाएगा मिली मोल कोई प्रॉब्लम क्या अगर यह पॉइंट फॉर एक्स आ रहा है तो कितने लोग के रेस का डबल आएगा तो नमबर ओफ मॉल ओफ ओएच माइनस फ्रॉम किसे बेरियम हाइड्रॉकसाइड विल बी जिरो पॉइंट फॉर एक्स इंटु तू यानि पॉइंट एट एक्स मिली मोल और यहां से कितना आएगा जी यहां से तो कितने लोग के रहे है एने उएच तो एक मोल से एक मोल ही आने वाला है तो जितना भी मोल यह होगा किस कितना मोल है पॉइंट फिप्टि कितना आगया 15 mmol, तो ये भी 15 mmol आ गया तो number of mole of OH- from NaOH is how much? 15 mmol, कोई problem? तो total mole of NaOH- कितना आएगा? दोनों जगों को add कर दो 0.8x plus 15 mmol total volume in ml ही डाल दो कितना है? बोलो, x plus 50 mmol, कोई problem क्या? कितने लोग करें, mmol से कट जाएगा? तो ये mole उपर आ गया, नीचे, लीटर आ गया, answer और ये ही value कितना दिया है? 0.5 यानि 1 by 2 is equal to 0.8x plus 15, x plus 50, क्या solve नहीं कर लोगे बिटा? cross multiply इसे को x plus 15, 1.6x, 30, अब x को एक तरफ करो, इसको इधर करो, इसको इधर करो, इधर 20 आ गया, इधर 1.6x minus x आ गया, 0.6x is equal to 20, तो x का value कितना आ गया? 20 by 0.6, यानि कि 100 by 3, सही बोल रहे गया? 33.333, कोई answer है इसमें? वही है? ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं? तो थोड़ा सा बस tricky था उसमें? कोई बात नहीं है, फिर अच्छी बात है, question number 11 भी बताना है, ये तो सीधा हमारा question है, चलो ये भी बता रहता हूँ, 11 कितने लोगों से नहीं हुआ है, आधरो, question number 11 कितने लोगों से नहीं हुआ है, okay, चलो, ये भी आसान ही है, बिलकुर, देखो इसको जल्दी से करके खतम क करेंगे, ठीक है, एक line में, a sample of H2SO4 having density 1.8 gram per ml is 90% by weight, ठीक है, what is the volume of this acid that has to be used to make 1 liter of 0.2 molar H2SO4, पहले इसको लिखते हैं, बोल रहा है कि एक sample लो, जिसमें H2SO4 और उसकी density 1.8 gram per ml की है, और इसमें 90% है H2SO4 by mass, density दिया है, percentage by mass दिया है, 10 रखो X का value कितना है, 90 into 1.8 upon 98, इसको solve करके निकालो तो value कितनी आ रही है, 16 point, 16 point कितना रहा है, 0.53, आप लोग एक बार ही verify कर लो, यह सही है, 16.53 molar, तो इसका मतलब कि solution का molarity 16.53 molar है, अब बोल रहा है कि भई, इसका क्या volume ले लो, मतलब इसको pipit out करो, और उसके साथ कुछ पानी मिला हो, मानलो यह VML ले रहे हो, यह VL ले रहे हो, और इसके साथ कुछ पानी मिला हो, ताकि जो नया H2SO4 का solution मने है, उसका molarity कितना हो जाए, कितना रहे है, 0.21 litre है, और 0.2 molar है, अब आप बताओ, 16.53 का अगर VML ले लिए, और इसका molarity कम करना है, तो dilute करना पड़ेगा, यही तो सेंस आया, तभी तो समझ में है कि पानी भी मिलाया होगा, बोलो ना, डाइलूशन से molarity क्या होती है, बटा, डिक्रीज करती है, कंसेंटरेशन टर्म्स, डिक्रीज करते है, तो अब हमें यह समझ में है कि कुछ न कुछ इसमें पानी मिलाना पड़ेगा, चलो जाए जो भी हो, बट फाइनल वॉल्यूम तो दे दिया ना, मुझे, और इसमें कुछ न कुछ पानी मिला रहा हूं, तो यह फाइनल हमें समझ में आ रहा है कि इसका वॉल्यूम वन लीटर हो गया और molarity कितनी 0.2, यह है ना, तो क्या question खतम नहीं हो गया, बटा, पहले H2SO4 का mol और बाद में H2SO4 का mol तो सेम ही रहेगा ना, तो पहले mol कितना हो होगा, X into 16.53, बाद में कितना होगा, molarity into 1, अंसर क्या आ गया, 0.2 upon 16.53, यह वैल्यू देख रहे ना, थोड़ा कैल्कुलेटिव है, यह लीटर में है, इसको 1000 से मल्टिप्लाई करोगे, ML में आ जाएगा, करके देखो, आ रहा है, ठीक है, समझ में आया ना, यह question, कैसे कर रहे है, so basically, direct molarity देने के बजाए, उसने कहानी के form में molarity दिया, इतना percent solution है, ऐसे, ऐसे, अब इसका कितना volume, easy question क्या होता, इतना molar solution है, उसका कितना volume ले ले लें, कि finally, इतना हो जाए, dilute करने के बाद, तो की point क्या है, दोनों में number of mol of H2SO4, same होंगे, यही सोचने वाली बाद, mol of H2SO4, will be same here and here, यही हमने key point पकड़के निकाला है, चले, question number, 12, बताना है, ठीक है, एक बर, what is the volume of water to be mixed, 12 में कहा normality, what is the volume of the water to be mixed, in 500 ml of 0.5 NaOH, so that its concentration becomes 10 mg mg per ml, 10 mg per ml, यही करने लाइक questions आया है, देखो, सब लोग पढ़ो एक बरी, और समझो क्या लिखा हुए, कितने लोगों ने यह worksheet complete कर लिया है, नहीं क्या है, गलत बात है यह, तो फिर यह में last question है, इसके बाद आप लोग ट्राई करना, फिर मैं discuss करूंगा, वरना कोई फायदा नहीं, जो आप खुद से निकाल सकते हो, आज मैं दे रहता हूँ, आप लोगो heart coffee भी, आप इसको करके आना, फिर हम लोग अगला, इसके आगे का discussion, पहले यह try कर लो सब लोग, इसको try कर लो मेरे ख्याल से हो सकता है, आप लोगों से, मैं एक बारी board पर लिख दे रहा हूँ, क्या कहानी बोल रहे है, बोल रहे है कि, बताओ कितना पानी इसमें मिलाया जाय है, किसमें मिलाया जाय है, 0.5 molar NaOH का solution है, और जिसका volume कितना है, 500 ml है, इसमें पूछ रहे है, कितना पानी मिलाया जाय है, मान लो X ml, such that, जो यह नया बन रहा है solution NaOH का, उसका जो concentration है, concentration के तो बहुत सारे unit होते हैं, जितने मैंने लिखवाए हैं, उससे भी जादा होते हैं, वो तो चोड़ो सबसे common है, तो इसने लिखा है 10 mg per ml, यह कहान ही दिया हुआ है, तो यह एक नया ही concentration इसने develop कर लिया, कि mass in mg upon volume in ml, this is how it is written, तो चलो, देखते हैं, आप लो क्या करते हैं, लगाओ दिमाग, इसको कर सकते हैं, थोड़ा दिमाग लगो, इसके बाद का आप लुग ट्राई करना, इसके बाद का आप लुग ट्राई करना, इसके फोन लेल, बनाएक, झाला करना दिमागर लगो, इसके बाद करॉग लगो, इसके बाद कर लुग लुग ट्वाद लुग लुग है? झाल झाल कर लिए अब ट्राइ करें अब देखिए सबसे पहले काम करता हूं इस अन्नोन कंसंट्रेशन तर्म से मैं नोन वैल्यू में बदल लेता हूं नोन वैल्यू में मतलब मैं मुलारेटी निकाल लेता हूं कि तब बड़ा असान होगा मुझे आंसर दरना तो एक बार बसाओ अगर यह बोल रहा है कि 10 मिली ग्राम एने उसका एक एमल में प्रिजेंट है तो वॉल्यूम कितना है वन एमल मास कितना है एने उसका 10 mg का मतलब 10 इंटू 10 के पावर माइनस 3 ग्राम गाट इट तो क्या मुलारेटी निकाल सकता हूं इस सोलूशन का कैसे आएगा मोल अफ एने उस अपावर माइनस 3 अपावर माइनस 3 अपाउन 40 कोई प्राब्लम क्या वॉल्यूम कितना है वन अपाउन थाउजन यह लीटर यह मोल अब देखो यह थाउजन ऊपर चला जाएगा यह यह गायव हो जाएगा 10 बाई 40 यह वन बाई 4 आ जाएगा 0.25 यह वन बाई 4 है अब देखो हो जाएगा क्या अब इसकी अगर मुलारेटी मालूम चल गई तो तब हो पाएगा तो हाँ जी बिल्कुल हो पाएगा कैसे कि इन दोनों में क्या चीज़ फिग्ज़ होगा सर एने ओस का मोल और हमने याद करो या तो फिर आप डाईलूशन का फॉर्मुला लगा दो एक ही बात डाईलूशन का फॉर्मुला याद है कैसा होता था M1 V1 upon is equal to new molarity yes or no और वो value कितनी है 1 by 4 जहाँ पे V2 क्या होता था volume of water that you have added yes or no जियान रखना M1 कितना है 0.5 volume कितना है जी उसका 0.5 into 500 ml yes or no नीचे कितना है मैंने x ml एजियूम किया है plus 500 ये भी क्या आ गया ml ये कट जाएगा ना उपर नीचे से इसलिए मैं direct लगत दे रहा हूँ otherwise आप क्या करो इसके जगह पर क्या करो लिखो खुश हो जाओ 10 के पावर माइनस 3 करके खुश हो जाओ अब कट गया ना जिनको डर लगता है कि भई volume in liter अपने बुला था तो उनके लिए बता रहा हूँ हो गया तब क्या आ गया 0.5 into 500 250 हो गया उपर upon x plus 500 बूलो बिटा सही है क्या यह 1000 हो गया cross multiply करने से x plus 500 आंसर क्या आ गया 500 है मैं ले बरी चेक कर लो के calculation कोई गलत तो नहीं हाँ अगा उससे भी निकाल सकता है मैं तो बोलो एद्धम simple तरीके से represent करो जहां जाना वहां जाओ यह क्या फुरक फुरकत है तो यह वह भी तरीका सही है देखो करने के सवाल बहुत सारे उनमें से तुम्हें वह मेथेड़ बता रहा हूं जिससे आप आसानी से समझपा और भी तरीके होंगे जरने के कर सकते हूं कहीं सारे मेथेड़ से कर सकते हैं तो आपके तरीका दिखा रहा था कैसे छीके विटा तुछ चलो तो फिर यह डिसकुशन यहीं पर खतम करता हूं बागी आप कर क्या मेथेड़ पर हैं मेशे कर रहा हूं कर संदी स कर सकते हैं